चलिए आज आप लोग साथ सेयर करते हैं कि निर्मा के खाली पैकेट्स का हम यूज किस तरीके से कर सकते हैं तो जैसे कि यहाँ पर मैं बहुत सारी पैकेट्स जो कि हमारे स्नेक्स के एंड नमकेन की निर्मा की जो भी खाली रहते हैं मैं उसका फेकती नहीं हूँ क्योंकि य आज मैं इसी खाली पड़े निर्मा का पैकेट का यूज करूंगी दोस्तों आप पूरा देखेगा आप जाओंग जाएंगे कि इतना बढ़िया बन के तयार होगा ना कि आप बहुत सारे चीजों को इस में स्टोर करके रख पाऊगे तो आपको करना क्या है पहले तो यहां कहा निर्मा का पैकेट कूलते हैं को जैसे समझ में आता हों आला तीर्छा फारके अपना बाहु गोड़े में टो हम क्या खराब कर देथे हैं उसको एकस्ट्रा बाट को टकर खरोता है तो जैस像 में रख नीडलने के बार मुझे कुछ तरीके से मिला हुआ है तो मैं यहाँ प्रोज करके सारी संब अलग कर लोगी तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं सारा पैकड़ेंट अलग अलग हो चुका है अब आपके पास इसारी हो प्लाउच पिश हो या पुराना पढ़ना खुआ खुआ कूर्ती हो जो भी वह आपको लेना है और कुछ इस तरीके से रखते हुए बराबर कट कर लेना है सेम जितना बड़ा हमारा जो है पॉलिथीन है उसी के अकॉर्डिंग हमें कट करना है और यहां पर जो बार्डर है ना उसको भी मैं अलग करके निकाल दे रही हूं तो बार्डर को मैं लगा लिए उसके बाद कट कर दिया तो दोस्तों आप यकिन नहीं मानेंगे आप देखेंगे तो आप भी बनाएंगे क्योंकि जो इसनेक्स के या निर्मा के जो पैकेट्स होते हैं काफी ज्यादा स्ट्रांग होते हैं बहुर लंबे समय तर चलते हैं तो यहां पर इस तरीके से तो उसके नापका मैं अलग कट कर ली हूँ तो यहां पर मैं क्या करूंगी पहले एक नीचे कपड़ा रखूंगी एक उपर बीच में रहेगा पालिथीन तो चलिए हम सिलाइक कर लेते हैं सेम इस तरीके से हमें सिलाइक कर लेनी है तो सिलाइक कर लेते हैं उसके बाद अच्छे सी फिक्स हो जाए तो यहां पर इस तरीके से मैं सिलाइक कर ली हूँ और यहां पर मैंने आप लोगों को बताया था ना कि बार्डर का भी यूज करूंगी तो मैंने यहां पर बार्डर को साइड़ साड़ी किस लगा दिया हुए बहुत ही जादा प्यारा लग रहा है तो यहां पर यह दोनों चीजे मेरी कंप्लीट हो गई है और उधर मैंने जो नेर्मा का पैकेट कट करा हुआ था उसका हो गया है तो देख सकते हैं बहुत ही बड़िया और बीच में जो फूल आ गया है जो साड़ इंब्राडरी किया हुआ था बीच में आगे बहुत ही हम कट कर लेते हैं तो यहां पर इस तरीके से मैंने सर्कल में कट कर लिया हुआ है तो यहां पर हम क्या करेंगे जो उपर का इंब्राडरी किया हुआ है उसको उपर रखेंगे और यहां पर जो दो पीस है इसको हम क्या करेंगे इस तरीके से रखते हुए हमें पूरा का से सिलेंगे दोस्तो आपके पास सिलाई मसीन नहीं तो तो जॉइन कर得े रहे हैं तो हम क्या करेंगे कर दो तो यहां पे इस तरीके से हम और इस तरीके से इसको पकड़ाएंगे और पकड़ाते हुए पूरा राउड करते हुए प्राव्ज खीनजते हुए हमे सिर्डाइक कर लेना है जैसा कि मैंने cut करा हुआ है उसे की तरह हमें यहां पर इसको शिलाई कर लेना है तो चलिए दोस्तों हम इसकी शिलाई कर लेते हैं और side का जो open वाला area रहेगा उसको भी हम join कर देते हैं I hope आप लोग समझ गए होंगे किस तरीके से हमें सिलाई करनी है तो हमारी friends इतना समझदार है ही कि उनको इस सारी चीजे पता चल जाएगी फिर भी मैंने आप लोगों को एकदम से detail में दिखाय हुआ है तो चलिए हम इसकी सिलाई कर ले रहे हैं उसके बाद आपको दिखाते हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने सिलाई कर लिया हुआ है तो इस तरीके से मैंने side का भी area जो है एकदम से बंद कर दिया हुआ है अब इसको हम सीधा कर ले रहे हैं इस तरीके से सीधा कर लेंगे तो आप लोग देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया सा चीज बनके त्यार हो गया है दोस्तो आपका जो इसका वेस्ट जो है काफी ज़ादा हार टटना है थोड़ा सा आप चाहो कि एकदम से मजबूत रहे तो आप इसी के अकॉर्डिंग नीचे वाले एरिया का करने आप कोई कर लो उसके बाद आपका बहुत ही बढ़िया सा कैरी बैक बनके रेडी हो गया है दोस्तों जो चीजे हम डेली यूज करते हैं वह हमारी धर उधर फैले रहते हैं और कभी-कभी तो हमें सामने मिलते भी नहीं है तो आपने करना क्या है कुछ इस तरीके से जो भी चीजे आ तो यहां पर मैं अभी कार्ड़ोर नीचे नहीं डाली हूँ इसलिए इसका वेस जो है थोड़ा सा डगमगा रहा है तो आपने करना क्या है उसके नाप से कार्ड़ोर को डाल देना है दोस्तों मेरे पास हाड़ वाला नहीं था इस वज़र से अभी मैं नहीं डाली हूँ त तो उमेद करती हूँ दोस्तों आज का यह हमारे वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके एक लाइक जरूर करिएगा और कहना से आप लोग हमारे वीडियो देख रहे हैं ओभी कमेंट में जरूर बताइएगा यहाँ पे देख सकते हैं मैंने एक साइट रख दिया हुआ है सारी चीजें हमें दीक रही हैं तो दोस्तों यहीं पर वीडियो के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नय है प्राइब वाटे इस वीडिविए